Hello everyone, welcome back to our YouTube channel life care with gardening. आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ gulab ki patti ke fayde। इसकी पत्तियों को खाने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। गुलाब तो हर किसी के यहाँ मौजूद होता है, लेकिन इसके फ़ायदों के बारे में बहुत ही कम लोगों को मालूम होता है। जहाँ एक तरफ गुलाब जल के हम सब लोग फ़ायदे जानते हैं और उसका इस्तेमाल भी करते हैं, लेकिन गुलाब की पत्तियों को कूड़े में फेंक देते हैं। आज के बाद आप भी गुलाब की पत्तियों को फेंकेंगे नहीं, बल्कि आप उनका कई तरह के उपचार में इस्तेमाल करेंगे। हालांकि गुलाब के पेड़ कई तरह के होते हैं, किसी में सफ़ेद फूल आता है तो किसी में लाल, लेकिन लाल गुलाब जो होता है इसकी पत्तियों में औषधीय गुण पाए जाते हैं। लाल गुलाब की पत्तियों का सेवन करना अच्छा माना जाता है। गुलाब की पत्तियों का इस्तेमाल नेचुरल एस्ट्रिजेंट के तौर पर किया जाता है। इसकी पत्तियां चेहरे की झुर्रियों को दूर करती है और साथ ही चेहरे के गड्ढों को भी भरने का काम करती है। गुलाब जल या गुलाब की पत्तियों का रस का इस्तेमाल करने से आपकी स्किन सॉफ्ट होती है और आपके चेहरे में ग्लो आने लगता है। गुलाब की पत्तियों में स्किन संबंधित बीमारियों को दूर करने का गुण होता है। इसकी पत्तियों को पीसकर स्किन पर लगाने से स्किन से संबंधित समस्याएं दूर हो जाती हैं। गुलाब की पत्तियां चिकन पॉक्स, चेचक की बीमारी से राहत देने का काम करती है। गुलाब में एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं जो बीमारियों से लड़ने में मददगार हैं। गुलाब के फूलों में vitamin A, vitamin C, vitamin E, iron और कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। ऐसे में गुलाब की पत्तियों का सेवन करने से त्वचा के दाग धब्बे, सीजनल इन्फेक्शन और एलर्जी से दूर रहने में मदद मिलती है। गुलाब जल गर्मियों के मौसम में त्वचा के लिए अच्छा माना जाता है। यह आँखों की जलन को भी कम करता है। गुलाब जल हमारे लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है, लेकिन गुलाब जल से भी अधिक गुलाब की पत्तियां लाभकारी होती है। गुलाब की पत्तियों से अनेक औषधियाँ तैयार की जाती हैं। गुलाब के सेवन से आपके शरीर की कई बीमारियों को दूर करने में सहायता होती है। गुलाब की पत्तियों में पाए जाने वाले गुण हमारे दिल के लिए लाभकारी होते हैं। यह औषधि की तरह काम करते हैं। गुलाब के फूल हमें आसानी से मिल भी जाते हैं। हालांकि गुलाब के फूल कई प्रकार के होते हैं, लेकिन लाल गुलाब की पत्तियों में औषधीय गुण होते हैं। लाल गुलाब की पत्तियों का सेवन करना अच्छा माना जाता है। इसे आप ऐसे भी सेवन कर सकते हैं या गुलकंद के रूप में प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन गुलकंद का सेवन केवल गर्मियों में ही किया जाना अच्छा होता है।
गुलाब से बने गुलकंद को जोड़ों के दर्द से परेशान लोग रोज़ सेवन करें तो राहत मिलती है और जल्द ही बीमारी दूर हो जाती है। गुलाब की पत्तियों का काढ़ा भी रोज़ पीने से आपको फ़ायदा मिलेगा। गुलाब की पत्तियाँ त्वचा के लिए खास काम करती हैं और गुलाब के फूल का सेवन करने से आपके होठ खिले खिले रहेंगे, होठ फटने की बीमारी दूर हो जाती है। सुबह खाली पेट अगर आप दो से तीन गुलाब की पत्तियों का सेवन करते हैं तो यह आपके शरीर और स्वास्थ्य के लिए फ़ायदेमंद होगा। इससे आपका पेट भी साफ रहेगा। गुलाब के पौधे के इतने सारे फ़ायदे हैं तो गुलाब का प्लांट अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए और पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि और भी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।